Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा eighth quadrilaterals exercise 8.1 sum number 12। A B C D is a trapezium है इन विच जिसके अंदर हमारे पास ए बी पैरेलल है सी डी के। टेरापिज्म में अपोजिट साइड कोई भी एक पेयर हमारे पास पैरेलल होता है अप साइड्स का। एंड गिवन है A D equal to B C, यहाँ से ये साइड इस साइड के इक्वल गिवन है। हमने शो क्या करना है कि जो एंगल ए है वो इक्वल शो करना है एंगल बी के, और सेकंड पार्ट में जो एंगल सी है वो हमने एंगल सी शो करना है एंगल डी के, यानी अपोजिट एंगल हमने इक्वल शो करने हैं। इसके लिए हम अपने टेरापिज्म के अंदर कंस्ट्रक्शंस करेंगे। कंस्ट्रक्शंस क्या है, यहाँ से ए डी को प्रोड्यूस करेंगे, यानी आगे की तरफ बढ़ाएंगे। और किस तरह से बढ़ाएंगे कि ये लाइन इसके ए डी के जो पैरेलल है, जो नई लाइन बनेगी ए डी के, जो ए डी लाइन है उसके पैरेलल ड्रॉ करेंगे। किस तरह से कंस्ट्रक्शंस होगी, तो यहाँ से हम कंस्ट्रक्शंस राइट करेंगे। सबसे पहले ए डी, ए बी को हम प्रोड्यूस करेंगे। प्रोड्यूस्ड कैसे, किस तरह से, जो ए डी है हमारे पास वो पैरेलल होगी सी ई के। अब इसमें हमने कंस्ट्रक्शंस के थ्रू ए इसको अपोजिट साइड को पैरेलल ड्रॉ कर लिया, और एक साइड हमारे पास पैरेलल गिवन है, या उसको इंट्रोड्यूस कर, आगे बढ़ाएं भी गए तब भी वो हमारे पास उसके पैरेलल ही रहेगी। और गिवन क्या है हमारे पास, जो ए बी पैरेलल गिवन है हमारे पास सी डी के। दिस इम्प्लाइज हमारे पास जब अपोजिट साइड पैरेलल हो तो हमारे पास क्या होता है, ये पैरेललोग्राम। तो A E C D is a parallelogram हो गया। पैरेललोग्राम में यानी पैरेलल साइड का हम यूज करके क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। अब इसमें हमारे पास सबसे पहले हिंट होता है, जो गिवन होता है उसकी हेल्प लेते हैं। अब इसके अंदर ए डी गिवन हमारे पास क्या है, ए डी इक्वल गिवन है बी सी के, और हमारे पास कंस्ट्रक्शंस के थ्रू पैरेललोग्राम शुरू होगा। अगर पैरेललोग्राम है तो इट मीन्स उसके अपोजिट साइड पैरेलल भी होती है और अपोजिट साइड इक्वल भी होती है। तो वहाँ से जो ए डी इक्वल हो जाएगा सी ई के, ये क्या है, बाय कंस्ट्रक्शंस है हमारे पास, और ये आपका गिवन पॉइंट है। अब यहाँ से हमारे पास रीजन क्या निकलता है, अगर कोई दो अलग अलग साइड एक ही साइड के इक्वल हो तो आपस में भी क्या होंगी, इक्वल होंगी। दिस इम्प्लाइज जो बी सी इक्वल होगी सी ई के।
अब इस पॉइंट की हेल्प से हमारे पास, यानी इक्वल की साइड लेके चले थे, हमारे पास पॉइंट क्या आ गया, जो बी सी इक्वल होगी सी ई की, यानी ये अपोजिट साइड इक्वल होगी। अगर अपोजिट साइड इक्वल है तो it means उसके सामने वाले, जब हम एंगल्स को प्रूव करते हैं तो एंगल की हेल्प लेंगे। एंगल वन इक्वल होगा एंगल टू के, अपोजिट साइड इक्वल हो तो अपोजिट एंगल भी इक्वल होते हैं। This implies जो एंगल वन होगा एंगल इक्वल टू के। ये हमारा हो गया फर्स्ट पॉइंट इसके अकॉर्डिंग। अब हमने जो एंगल हमारे पास बी वाला इक्वल है वो भी लेके चलना है और जो यहाँ से हेल्प ये भी लेंगे। अब हमारे पास ये पैरेललोग्राम है, A E C D is a parallelogram, यानी पैरेललोग्राम है तो जो अप-, अपोजिट एंगल है, एडजस्ट एंगल का सम होता है वन एटी, यानी एंगल ए प्लस में एंगल टू, इसके एडजस्ट एंगल पैरेललोग्राम के सामने के दोनों एंगल्स हमारे पास क्या है, एंगल टू, दोनों की वैल्यू हमारे पास क्या होगी वन एटी डिग्री। वैसे भी ये लाइन पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल लाइन है, ट्रांसवर्सल लाइन के एक ही साइड बने एंगल हमारे पास का सम क्या होता है वन एटी होता है। तो ये हमारे पास हो गया सेकंड पॉइंट। अब हमारे पास ए तो एंगल आ गया, लेकिन हमने बी को भी इक्वल प्रूव करना, तो बी से हमारे पास क्या बना यहाँ पे लीनियर पेयर, जो एंगल बी प्लस में एंगल वन दोनों के दोनों हमारे पास मिलाकर क्या हुए वन एटी। ये हमारा रीज़न है, ये लीनियर पेयर है, हो गया हमारा थर्ड पॉइंट। अब इन दोनों पॉइंट्स को हम कंपेयर करते हैं, कंपेयरिंग सेकंड एंड थर्ड, दोनों को कंपेयर कर रहे हैं। अब राइट हैंड साइड दोनों की इक्वल है, अगर राइट हैंड साइड इक्वल हो तो लेफ्ट हैंड साइड भी आपस में इक्वल होगी। एंगल ए प्लस में एंगल टू इक्वल होगा एंगल बी प्लस में एंगल वन के। अब यहाँ से जो एंगल वन हमने यूज़ किया था, एंगल वन की वैल्यू क्या है टू, यानी यहाँ से angle two equal to angle B plus में एंगल वन की वैल्यू हमारे पास क्या हुई एंगल टू, यहाँ से दोनों सेम, तो एंगल ए इक्वल टू होगा एंगल बी के, यही हमने प्रूव करना था। नाउ अब सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट में हम इन दोनों को इक्वल शो करेंगे। अब ये हमारे पास जब पैरेललोग्राम में तो हमने पैरेलल का यूज़ करना ही है। ये लाइन जो गिवन हमारे पास क्या पॉइंट गिवन है, ए बी पैरेलल है सी डी की, यहाँ से ये लाइन पैरेलल है, पैरेलल के ये यहाँ से ट्रांसवर्सल होगी, ट्रांसवर्सल से एंगल ए और angle D, angle A plus में एंगल डी, दोनों की वैल्यू क्या होगी हमारे पास वन एटी होगी, क्योंकि हमारे पास इंटीरियर एंगल है, एंगल सेम साइड।
एक ही साइड के पैरेलल के सेम साइड के एंगल है। सेम हमारे पास यहाँ पे भी जो angle B plus angle C दोनों की वैल्यू क्या होगी, 180 होगी। ये भी हमारे पास इंटीरियर एंगल है क्योंकि सेम साइड के एक ही साइड के इंटीरियर एंगल हैं, एंगल्स ऑफ पैरेलल लाइंस के। ओके, यहाँ से दोनों पॉइंट हैं। अब दोनों पॉइंट्स को हमारे पास नेमिंग कर लेते हैं, फिफ्थ एंड सिक्स्थ कंपेयर करते हैं, हम दोनों का तुलनात्मक अध्ययन करेंगे फिफ्थ एंड सिक्स्थ को। तो कंपेयरिंग के व-, जैसे इनकी ला-, राइट साइड, साइड इक्वल है तो it means इनकी लेफ्ट साइड भी इक्वल होगी। एंगल ए प्लस में एंगल डी इक्वल होगा एंगल बी प्लस में एंगल सी। अब by first part, by first part, पहले पार्ट में हमारे पास क्या था, angle A equal to angle B की। अब यहाँ से एंगल ए की वैल्यू क्या है, एंगल बी प्लस में एंगल डी इक्वल टू यहाँ से एंगल बी प्लस में एंगल सी, दोनों साइड एंगल बी, तो डिसिम्प्लाई जो एंगल डी इक्वल टू होगा एंगल सी के। यहाँ से हमारा सेकंड पॉइंट शो हो गया। नाउ अब थर्ड पार्ट में हमने क्या शो करना है कि जो हमारे पास थर्ड पार्ट में triangle A B C congruent prove करेंगे ट्रायंगल बी ए डी के। ए बी सी यानी यहाँ से इसको ज्वाइन करने के बाद हमारे पास जो ट्रायंगल बनेगा, और यहाँ से इसको ज्वाइन करने के बाद हमारे पास बी ए डी बनेगी। यहाँ से टू ट्रायंगल हैं, हम थर्ड पार्ट में शो करेंगे एंगल, थर्ड पार्ट में हम शो करेंगे angle A B C congruent show करेंगे ट्रायंगल बी ए डी के। अब शो करना है तो हमारे पास सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड पार्ट जो हमने प्रूफ किया है तो उसका इसके अंदर यूज होगा। जो हमने सॉल्यूशन में क्या लेंगे, जो हमने प्रूव करना वही हम क्वेश्चन में लेकर चलेंगे। In triangle A B C and triangle B A D, इसमें देखो हमारे पास सबसे पहले इस ट्रायंगल के अंदर ये वाली साइड आती है और इस ट्रायंगल के अंदर ये वाली, ये अपोजिट साइड हो जाए। तो ए डी यानी हमारे पास जो ए डी किसके इक्वल है, बी सी के। A D equal to B C के, ये हमारा गिवन पॉइंट है। फर्स्ट में हमारे पास A D equal to B C के, ये हमारा गिवन पॉइंट है। दूसरा हमारे पास जो by first and second part से इस ट्रायंगल में देखो फर्स्ट पार्ट से यूज़ करेंगे हम, फर्स्ट यूज़ कर लेते हैं। इसमें हमारे पास कंप्लीट एंगल बी और इस साइड में हमारे पास complete angle A. Angle A equal to angle B के, ये हमारा फर्स्ट पार्ट के अकॉर्डिंग। अब दोनों ट्रायंगल्स में देखो ए बी और A B, A B equal to A B के, दोनों में हमारे पास क्या है, ये कॉमन साइड है। Common side it means equal होगी। अब साइड कॉमन है तो इट मीन्स हमारे पास ये साइड, ये एंगल और ये साइड, तो बाय साइड एंगल साइड से ट्रायंगल जो हम लेकर चले थे ए बी सी कॉन्ग्रेंट होगी ट्रायंगल बी ए डी के। अब यहाँ से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट प्रूव हो गई। कॉन्ग्रेंट इट मीन्स उसके सभी पार्ट्स दोनों ट्रायंगल शेप एंड साइज में इक्वल होगी। अब शेप साइज में इक्वल होगी तो फोर्थ पार्ट हमारा क्लियर हो गया, डायगोनल ए सी इसी ट्रायंगल के पार्ट है। तो फोर्थ पार्ट में हमारे पास हमने शो क्या करना है, डायगोनल ए सी इक्वल होगा हमने बी डी के प्रूव करना है। तो इसमें सॉल्यूशन में हम राइट करेंगे by third part. Third part में क्या है, triangle A B C congruent है ट्रायंगल बी ए डी के, कॉन्ग्रेंट है तो इट मीन्स उसके बाय सी पी सी टी। यहाँ से हमारे पास क्या चाहिए हमें, ए सी और बी डी, तो ए सी इक्वल होगा बी डी के, दैट्स प्रूफ। यही हमने प्रूव करना था। Dear students, if you like our video, then like and share the video and also subscribe the channel. Thank you.